Chemistry Academy. स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में पढ़ेंगे IUPAC name of this compound. ये जो आपको एक कंपाउंड लिखा नज़र आ रहा है, देखने में तो काफ़ी बड़ा कंपाउंड है, इसका आप लोगों ने आईयूपीएसी नाम लिखना है। अगर तो आप लोगों ने नॉमेनक्लेचर क्लियर कर लिया तो आप लोग कोशिश करें इस कंपाउंड का खुद ही नाम लिखने की, क्योंकि ये वाला जो क्वेश्चन ये पिछले सालों में आ चुका है नीट के एग्जाम में, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब स्टार्ट करते हैं इसका नाम लिखना। यहाँ पे देखिए, इसको मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ। अब देखिए इस कंपाउंड को, सबसे पहले तो हम लोगों ने क्या करना था, लॉन्गेस्ट चेन सेलेक्ट करनी होती है। तो लॉन्गेस्ट अगर चेन देखी जाए तो ये वाली जो चेन है ना, इसको गौर से देखिए सारे बच्चे, ये सबसे लॉन्गेस्ट चेन है। इसमें कितने कार्बन आ रहे हैं, one two three four five six seven eight और नाइन कार्बन आ रहे हैं। तो इसका मतलब ये सबसे लॉन्गेस्ट चेन है। इसका मतलब ये सबसे लास्ट पे क्या आएगा, नोनेन आएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें और कोई फंक्शन ग्रुप नहीं है। अब उसके बाद बात करते हैं हम लोग, नंबरिंग स्टार्ट हो गई है। उसके बाद आप देख सकते हैं टू पोजीशन के ऊपर एक ग्रुप अटैच है आपके पास, यहाँ पे थ्री पोजीशन के ऊपर ग्रुप अटैच है, इसी तरह फिर फोर पोजीशन के ऊपर ये ग्रुप अटैच है इतना, ठीक है, हो गया। उसके बाद फाइव पोजीशन के ऊपर ये इतना बड़ा ग्रुप अटैच है, ये सारा, ये चार ग्रुप्स अटैच हैं। अब हम बात करते हैं कि फाइव पोजीशन के ऊपर ये वाला जो ग्रुप है ना, फाइव पोजीशन के ऊपर ये है जी ग्रुप फाइव के ऊपर अटैच। पहले हम इसका नाम लिखते हैं, ठीक है, सब्स्टिट्यूएंट का। तो हमने सबसे पहले लिखना होता है कि फाइव, फाइव पोजीशन के ऊपर क्या अटैच है। फाइव पोजीशन के ऊपर है जी वन कॉमा टू। देखिए अब ये जो बड़ा सब्स्टिट्यूएंट है ये वाला, इसमें भी कार्बन की चेन आ रही है जिसमें तीन कार्बन आपको ऐसे नज़र आ रहे हैं, ठीक हो गया। या इसको हम ऐसे कह सकते हैं कि यहाँ से अगर हम चेन की स्टार्ट करें नंबरिंग, यहाँ पे देखें वन टू और थ्री कार्बन है, तो टू के ऊपर भी एक सबसे मिथाइल है और वन के ऊपर भी एक मिथाइल अटैच है, तो हम कहेंगे one comma two di methyl. और बाकी ये जो आपको फॉर्मूला लिखा नज़र आ रहा है ये वाला इतना, ये ठीक है, ये जो सब्स्टिट्यूएंट है ना अटैच, ये हमारे पास है आइसोप्रोपाइल। कौन सा ये आइसोप्रोपाइल है, तो इसमें वन पोजीशन के ऊपर एक मिथाइल है, टू के ऊपर एक मिथाइल है, तो one comma two di methyl isopropyl, ये क्लियर हो गया। उसके बाद हम कहते हैं टू थ्री डाई मिथाइल की पोजीशन नंबर टू के ऊपर आपको एक मिथाइल ग्रुप नज़र आ रहा है, ये देख सकते हैं आप लोग, ठीक हो गया। उसके बाद पोजीशन नंबर थ्री के ऊपर भी एक मिथाइल ग्रुप अटैच है, तो हम two comma three di methyl लिख देंगे। उसके बाद फोर पोजीशन ये वाली जो है उसके ऊपर आपको ये एक सब्स्टिट्यूएंट लिखा हुआ नज़र आ रहा है। फोर पोजीशन के ऊपर कौन सा सब्स्टिट्यूएंट है जी, फोर पोजीशन के ऊपर अटैच है जी सब्स्टिट्यूएंट प्रोपाइल। प्रोपाइल में तीन कार्बन है, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, तो फोर प्रोपाइल। अब देखिए इस सब्स्टिट्यूएंट का नाम भी लिखा हो गया, इस सब्स्टिट्यूएंट का नाम भी लिखा हो गया, ये जो दो थे सब्स्टिट्यूएंट उन दोनों का नाम भी लिखा हो गया, इसका और इसका भी, ठीक है। अब बाकी सिर्फ आपके पास ये चेन बच गई ये वाली, ठीक हो गया। तो चेन का नाम क्या है, नोनेन। तो इस तरह हम इस कंपाउंड का नाम लिख सकते हैं। उम्मीद है कि आप लोगों को ये नाम लिखना आ गया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरा चैनल Chemistry Academy सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर।